हेलो, नमस्कार, जय हिंद। जीतने वालों को मेरा सलाम और जीतेगा वही जो विश्वास करेगा। आज की इस कक्षा के अंदर हम बात करेंगे सहायक आचार्य भर्ती परीक्षा हेतु टी.एस. इलियट महोदय का जो निर्वैयक्तिकता का सिद्धांत है उसकी हम चर्चा करेंगे। इसके अंदर वीडियो के अंदर अंदर हम निर्वैयक्तिकता का जो अर्थ है वो देखेंगे, निर्वैयक्तिकता के प्रकार क्या रूप बताए हैं वो देखेंगे और इलियट के अकॉर्डिंग ही काव्य के कितने स्वर बताए हैं जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, उनकी हम है जो चर्चा करेंगे। बिल्कुल टू द पॉइंट कक्षा चलेगी और पीडीएफ वगैरह कहाँ कैसे मिलेगी वीडियो के अंदर आपको बता दिया जाएगा। प्रारंभ करते हैं टी.एस. इलियट महोदय का जो निर्वैयक्तिकता का सिद्धांत है उसको। पहले थोड़ा सा सामान्य परिचय देखेंगे, परिचय ज़्यादा नहीं देखेंगे, बिल्कुल सामान्य सा परिचय देखेंगे। उसके पश्चात निर्वैयक्तिक का जो निर्वैयक्तिकता का सिद्धांत है उसको प्रारंभ करेंगे। नाम भैया टी.एस. इलियट महोदय होता है। पूरे नाम की ओर जाएं हम तो थॉमस स्ट्रेन इलियट देखने को मिलता है। थॉमस स्ट्रेन इलियट देखने को नाम मिलता है। जन्म अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में सेंट लुई या सेंट लुइस अमेरिका के यहाँ होता है। 1927 में ब्रिटिश नागरिकता प्राप्त कर लेते हैं और इनका जो निधन है 1965 में लंदन में हो जाता है। तो जीवन काल कब से कब तक रहा? अठारह सौ अट्ठासी से लेकर उन्नीस सौ पैंसठ तक। ठीक बात। इलियट महोदय जो थे दर्शन शास्त्री, निबंधकार, नाटककार, आलोचक, कवि थे और इनको आधुनिक आलोचकों का मसीहा भी है जो कहा जाता है। ये भी इनके बारे में है जो देखने को मिलता है। विशेष बात परीक्षा में पूछी जानी योग्य यहाँ से सवाल है जो बनाया जा सकता है। जो परिचय है, परिचय से सवाल ये बन सकता है क्या कि इलियट महोदय को साहित्य का नोबेल पुरस्कार कब मिला? तो इनकी जो एक कृति थी the Waste Land 1922 में यह प्रकाशित होती है और 1948 में इसके लिए इनको साहित्य का नोबेल पुरस्कार है जो दिया जाता है। The waste land 1922 में प्रकाशित होती है, 1948 में इस कृति के लिए इनको साहित्य का नोबेल पुरस्कार मिलता है भैया। ठीक है, यहाँ तक मामला। सर्वाधिक और परिचय में थोड़ा सा और आगे बढ़े हम तो सर्वाधिक इनकी जो प्रसिद्ध रचना है ट्रेडिशन एंड इंडिविजुअल टैलेंट, ये इनकी प्रसिद्ध रचना मानी जाती है। तो ये रचना देकर भी पूछा जा सकता है किसकी रचना है। इसके अंदर क्या है, साहित्यिक जो आधारभूत एवं जो मौलिक समस्याएं हैं उन पर जो विचार किया गया। तो ये भी पूछा जा सकता है कि ट्रेडिशन एंड इंडिविजुअल टैलेंट इलियट की इस कृति में, इस कृति का वर्ण विषय क्या है इसमें या किसकी चर्चा की गई है, तो आपको ध्यान में रखना है साहित्य की जो बेसिक आधारभूत, फंडामेंटल आधारभूत एवं मौलिक जो समस्याएं हैं उन पर जो प्रभावी ढंग से जो विचार किया गया, चर्चा की गई, विचार विमर्श जो किया गया किसमें, ट्रेडिशन एंड इंडिविजुअल टैलेंट के ऊपर। अगली बात भी इनकी महत्वपूर्ण हो जाती है, इलियट ने स्वयं को क्लासिकवादी कहा है। ये सवाल भी, ये प्रश्न भी बनने योग्य है कि इलियट ने स्वयं को क्या कहा है, तो इन्होंने स्वयं को कहा है क्लासिकवादी। भैया महान कवि होने के लिए क्लासिक होना अनिवार्य नहीं है। कोई बिल्कुल ग्रेटेस्ट है जो पोइट बनना चाहता है तो महान कवि के लिए क्लासिक होना अनिवार्य नहीं है। महान कवि जो होता है केवल एक विधा, एक फॉर्मेट का फॉर्म की पराकाष्ठा तक पहुंच पाता है। महान जो कवि होता है वो किसी न किसी एक विधा, जो साहित्य की विधाएं होती है उसकी एक विधा की बिल्कुल उच्चतम शिखर पर पहुंच पाता है, जबकि जो क्लासिक कवि होता है वो एक विधा को ही नहीं, एक विधा के साथ साथ उस विधा को ही नहीं बल्कि अपितु तो अपने समय की भाषा को भी पराकाष्ठा तक जो पहुंचा देता है। तो ये स्वयं को उस श्रेणी में, उस दर्जे में मानते थे, स्वयं को क्लासिकवादी है जो कहा इन्होंने। तो ये प्रश्न भी परीक्षा में पूछे जाने योग्य है साहब। चलिए आगे हम बात करते हैं। इन्होंने जो आज हम जो पहला सिद्धांत इनका निर्वैयक्तिकता का सिद्धांत, उसी क्षेत्र में बात है ये कि इलियट ने समीक्षा के क्षेत्र में अनेक सिद्धांतों पर अपने विचार व्यक्त किए हैं और यहाँ पर हम उनके अभिव्यक्त जो समीक्षा के तीन पक्ष हैं उन पर चर्चा करेंगे। तो समीक्षा के कितने पक्षों पर है जो इलियट ने चर्चा की, ये भी प्रश्न पूछे जाने योग्य पूछा जा सकता है। निर्वैयक्तिकता का सिद्धांत, वस्तुनिष्ठ सह संबंध का सिद्धांत और परंपरा की अवधारणा या परंपरा की अवधारणा का सिद्धांत भी कह सकते हैं। तो ये भी प्रश्न बन सकता है, निम्न में से इलियट का सिद्धांत नहीं है। तो तीनों ये सिद्धांत दे दिए और एक कोई और सिद्धांत दे दिया चौथा ही, तो पूछ लिया जाए निम्न में से इलियट का सिद्धांत नहीं है, तो या निम्न में से इलियट की समीक्षा के समीक्षा का एक पक्ष नहीं है। इस प्रकार से भी सवाल पूछा जा सकता है। ध्यान में रखना, निर्व्यक्तिकता का सिद्धांत, वस्तुनिष्ठ सह संबंध का सिद्धांत और परंपरा की अवधारणा या सिद्धांत, ये भी परीक्षा में पूछे जाने योग्य है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जो शुरुआत बिल्कुल निर्व्यक्तिकता का जो सिद्धांत है उसकी हम चर्चा यहाँ से स्टार्ट करें। पहले वाले जितनी भी बातें थी वो भी परीक्षा में पूछे जाने योग्य थी, इसलिए उनको शामिल किया गया। परीक्षा में पूछे जाने योग्य बातें किससे संबंधित, केवल डायरेक्ट सिद्धांत से कि ये निर्व्यक्तिकता का सिद्धांत है क्या भैया, ये किस खेत की मूली है? तो इलियट के अकॉर्डिंग जो निर्वैयक्तिकता है, इसका अर्थ क्या है? कवि के व्यक्तिगत भावों की विशिष्टता या फिर सामान्यीकरण कर देना, सरेंडर कर देना, या फिर यूं कह सकते हैं कि जो व्यक्तिक या व्यक्तिगत न हो, जो निजी न हो, वो क्या है? निर्वैयक्तिकता। यहाँ पर व्यक्तिगत कुछ नहीं रहता है, निजी कुछ नहीं रहता है, उसका क्या हो जाता है? सामान्यीकरण हो जाता है। कवि के जो व्यक्तिगत भाव है उनकी विशिष्टता का क्या हो जाता है? सामान्यीकरण हो जाता है, सरलीकरण हो जाता है, अपना निजीपन कुछ नहीं रहता, वो मतलब है, वो अर्थ हो जाएगा निर्व्यक्तिकता का। ठीक बात। चलिए, इलियट महोदय जो थे वो एजरा पाउंड से विशेष प्रभावित थे। तो परीक्षा में ये भी सवाल पूछा जा सकता है, इलियट किससे विशेष प्रभावित थे? तो एजरा पाउंड से विशेष प्रभावित थे। और एजरा पाउंड की मान्यता थी कि कवि वैज्ञानिक के समान ही निर्व्यक्तिक और वस्तुनिष्ठ होता है। तो ये बात किसकी मान्यता थी और प्रभावित थे एजरा पाउंड से। और एजरा पाउंड कहता है, मान्यता इसकी थी, ये इस बात को मानता था कि कवि जो होता है वो वैज्ञानिक जो होता है, एक साइंटिस्ट, उसके समान ही निर्वैयक्तिक और वस्तुनिष्ठ होता है। उसका कार्य आत्मनिरपेक्ष होता है। किसका? कवि का। तो एजरा पाउंड की मान्यता के अकॉर्डिंग कवि का कार्य किस प्रकार का होता है? आत्मनिरपेक्ष होता है। यह भी परीक्षा में पूछा जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। परीक्षा में और एक बात पूछे जाने योग्य है, इलियट ने अनेकता को एकता में बांधने के लिए परंपरा को आवश्यक माना है। तो परीक्षा में पूछा जाए कि इलियट ने अनेकता को एकता में बांधने के लिए किसको आवश्यक तत्व माना है, किसको आवश्यक माना है, तो भैया परंपरा को आवश्यक माना है इलियट ने, जो व्यक्तिकता की विरोधी है। अब परीक्षा में यह भी सवाल पूछा जा सकता है कि व्यक्तिकता की विरोधी क्या है, व्यक्तिकता की विरोधी किसको बताया गया है इलियट के सिद्धांत के अंदर? परंपरा को। तो परंपरा को आवश्यक मानते थे जो व्यक्तिकता के विरोधी है, और साहित्य के जीवंत विकास के लिए वह परंपरा का योग स्वीकार करते हैं। साहित्य का अगर जीवंत आपको विकास चाहिए, उसका डेवलपमेंट चाहिए भैया, तो परंपरा का आपको योग उसमें शामिल करना ही करना पड़ेगा, जिससे कि क्या होगा, आत्मनिष्ठ तत्व नियंत्रित होकर वस्तुनिष्ठ तत्व जो प्रमुख हो जाता है। चलिए, इलियट ने वस्तुनिष्ठ साहित्य को महत्व दिया तथा कला को निर्व्यक्तिक घोषित किया। परीक्षा में सीधा सीधा आपसे सवाल पूछा जा सकता है, इलियट ने किसको महत्व दिया? तो इलियट ने वस्तुनिष्ठ साहित्य को महत्व दिया तथा साथ ही कला को निर्व्यक्तिक है जो घोषित किया। ये सीधी सीधी बात है कि पूछ ली जाए कि साहित्य वस्तुनिष्ठ वस्तुनिष्ठ साहित्य को किसने किसने महत्व दिया तथा कला को निर्व्यक्तिक घोषित किसने किया? इलियट ने। ठीक बात। चलिए, परीक्षा में यह सवाल पूछा जा सकता है, जैसे कि हमने थंबनेल पर लिख रखा है कि निर्व्यक्तिकता के कितने रूप हैं। तो इलियट के अकॉर्डिंग निर्व्यक्तिकता के दो रूप बताएँ। कितने रूप बताएँ? दो रूप बताएँ। आगे चलकर इनको बिल्कुल स्पेसिफाई देखेंगे अगली स्लाइड में। तो एक तो कौन सा, एक तो वह है जो कुशल शिल्पी मात्र के लिए होती है, कुशल जो शिल्पकार है उसके लिए, बिल्कुल रचनाकार है उसके लिए। दूसरी, दूसरा जो दूसरी निर्व्यक्तिकता है वह जो प्रौढ़ कलाकार के द्वारा अधिकाधिक उपलब्ध है जो की जाती है। दूसरे प्रकार की निर्व्यक्तिकता उस प्रौढ़ कवि की ही होती है जो अपने उत्कट और व्यक्तिगत अनुभवों के माध्यम से सामान्य सत्य को व्यक्त करने में जो समर्थ होता है। बिल्कुल बेसिक से बेसिक बात को बहुत प्रभावी ढंग से जो प्रकट करता है। इलियट का प्रारंभिक विचार था कि कविता उत्पन्न नहीं की जाती अपितु उत्पन्न हो जाती है। तो ध्यान में रखना, इलियट का प्रारंभिक विचार क्या था ये पूछा जा सकता है। तो कि प्रारंभिक विचार ये था कि कविता उत्पन्न नहीं की जाती अपितु क्या है, उत्पन्न हो जाती है। प्रारंभिक विचार तो ये था, तो पूछा जा सकता है प्रारंभिक विचार क्या था, क्या था। लेकिन किंतु बाद में उन्होंने अपने इस विचार को बदलते हुए कहा, क्या कहा कि मैं उस समय अपनी बात ठीक ढंग से व्यक्त न कर सका था। मैं उस समय अपनी बात ठीक ढंग से व्यक्त जो न कर सका था। ये कौन कहता है? इलियट कहता है, क्योंकि इलियट ने पहले कह दिया कविता उत्पन्न नहीं की जाती है अभी तो उत्पन्न हो जाती है, लेकिन बाद में इन्होंने अपने विचार को बदलते हुए कहा, एक्सेप्ट करते हुए कहा कि भैया मैं उस समय अपनी बात को ठीक ढंग से जो व्यक्त नहीं कर सका था। तो ये बात भी इलियट के विषय में पूछी जा सकती, प्रारंभिक विचार क्या था। जो हमने निर्व्यक्तिकता के दो रूपों की बात की तो सीधा सीधा परीक्षा में सवाल आ सकता है, निम्न में से इलियट के अकॉर्डिंग निर्व्यक्तिक, निर्वैयक्तिकता के जो प्रकार बताए वो नहीं है या है। तो पहला प्रकार बताते हैं निर्वैयक्तिकता का प्राकृतिक और दूसरा बताते हैं विशिष्ट। तो प्राकृतिक निर्वैयक्तिकता और विशिष्ट निर्वैयक्तिकता, ठीक बात। प्राकृतिक जो निर्वैयक्तिकता है इसमें प्रमुख शिल्पी या कलाकार से संबद्ध होती है। प्राकृतिक जो होती है वो प्रमुख शिल्पी या कलाकार से संबद्ध होती है, जबकि जो विशिष्ट निर्वैयक्तिकता होती है वो प्रौढ़ कलाकार द्वारा उपलब्ध की जाती है, जो कि हमने ऊपर बात कर ली प्रौढ़ कवि या प्रौढ़ कलाकार के द्वारा। ठीक है, अब अगला सवाल परीक्षा में ये पूछा जा सकता है क्या कि इलियट महोदय के अकॉर्डिंग काव्य के कितने स्वर बताएँ इलियट ने। तो कविता के या फिर काव्य के तीन स्वर होते हैं। इलियट कहता है कि कविता के या फिर काव्य के कितने स्वर होते हैं? तीन स्वर होते हैं। पहला प्रथम स्वर, दूसरा द्वितीय, तीसरा तृतीय, यही नाम दिया। प्रथम स्वर में कवि औरों से नहीं स्वयं से बात करता है, या यूँ कह सकते कवि प्रथम स्वर में कवि स्वयं से बात करता है। तो परीक्षा में यह भी पूछा जा सकता है, इलियट महोदय के द्वारा बताए गए काव्य के तीन स्वरों में प्रथम स्वर में कवि किससे बात करता है? तो कवि प्रथम स्वर में कवि दूसरों से नहीं बल्कि स्वयं से बात करता है या फिर कवि स्वयं से ही बात करता है, हम औरों के नाम न ले, नहीं ले तो भी ये वाक्य इस प्रकार से भी लिखा जा सकता है। द्वितीय स्वर में क्या? दूसरे स्वर में वह श्रोताओं से बात करता है। तो पहले स्वर में खुद से बात करता है स्वयं से, दूसरे स्वर में वह श्रोताओं से बातें करता है और तीसरे स्वर में वह सार्वभौमिक है जो बातें करता है, सार्वभौम हो जाता है। इसमें नाटक आते हैं। तो ये भी पूछा जा सकता है काव्य के जो तीन स्वर बताए हैं इलियट ने, उसमें नाटक किस स्वर में आते हैं? तो आप ध्यान रखना, नाटक इसमें तृतीय स्वर में आते हैं। ये सीधे सीधे फैक्ट है जो याद रखना परीक्षा में प्रश्न बनने योग्य है। चलिए, और इसके डेप्थ में नहीं जाएंगे, डायरेक्ट टू द पॉइंट हम बात करेंगे। आखिर में देखते हैं जो डॉक्टर भागीरथ मिश्र हैं वो कहते हैं कि टी एस इलियट का जो निर्वैयक्तिकता सिद्धांत है वो भारतीय रस भारतीय रस सिद्धांत के साधारणीकरण को समेटे हुए है। रामचंद्र तिवारी, तिवारी कहते हैं कि इलियट ने निर्वैयक्तिकता सिद्धांत में आत्मनिष्ठ साहित्य के स्थान पर वस्तुनिष्ठ साहित्य पर बल दिया, ऊपर हमने बात करी ली, ये कहते हैं रामचंद्र तिवारी जी। चलिए, इस प्रकार से अपना ये इलियट महोदय का निर्वैयक्तिकता का जो सिद्धांत है वो पूर्ण होता है। अपनी जो एप्लीकेशन है Navsrijan Classes नाम से, प्ले स्टोर पर जाओगे तो आप Navsrijan Classes नाम से अपनी एप्लीकेशन मिल जाएगी। वहाँ पर हिंदी का सुपर हंड्रेड बैच चल रहा है, आप चाहें तो ज़रूर ज्वाइन कीजिए, अपनी तैयारी को और मजबूत बनाइए। साथ ही साथ ये जो भी कंटेंट करवाया जा रहा है इन सब की पीडीएफ आपको Kavi Aadi Ganesh हिंदी नाम से और एक Navsrijan Classes नाम से दो अपने टेलीग्राम चैनल है, ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर इनकी पीडीएफ, सूचना वगैरह तमाम जानकारी मिलती रहेगी। साथ ही Navsrijan Classes नाम से अपना दूसरा एक यूट्यूब चैनल जिस पर Gk की निःशुल्क क्लासेज चलती है, उसको Subscribe कर लीजिए और प्ले स्टोर से Navsrijan Classes आप इंस्टॉल कीजिए। यहाँ पर फ्री टेस्ट भी डालता रहता हूँ मैं और कोर्स भी चल रहा है। और ये जो चैनल है Kavi Aadi Ganesh, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सभी दोस्तों तक साझा कीजिए और पहली बार देखने वाले बंधु Subscribe कर बेल आइकन क्लिक कर लीजिए। फिर मिलता हूँ।